हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanjay Sankhyan और आप देख रहे हैं Hpnotifications by sankhyan। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे budget पे। पिछली वीडियो में भी मैंने budget पे चर्चा करी थी, बट budget एक काफ़ी लंबा टॉपिक है तो एक वीडियो में पॉसिबल नहीं था। तो आज हम इसको डिस्कस करूंगा कि अकाउंट, जो अकाउंट्स हैं या जो कंसोलिडेटेड फंड के जो budget है उसकी रिकंसिलेशन कैसे होती है और जो और इस पे इंपॉर्टेंट टॉपिक है उस पे मैं चर्चा करने की कोशिश करूंगा। देखिए, सबसे पहले इतना तो आप समझ गए हैं अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी है कि जो भी सरकार का पैसा, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट का हो या स्टेट गवर्नमेंट का, उनको रखने के लिए जो आर्टिकल है, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल हैं, उसमें ये प्रोविज़न रखा गया है कि जो पैसा है गवर्नमेंट का वो रखा जाएगा कंसोलिडेटेड फंड पे। कंसोलिडेटेड फंड पे जो भी सरकार की रेवेन्यू है वो आता है। उसके बाद कंटीजेंसी फंड भी बनाना पड़ता है इमरजेंसी के लिए गवर्नमेंट को, आ, कुछ पैसा यहाँ रखा जाता है और लिमिट आपको पता है कि कितनी है, 500 करोड़ सेंटर की है और 5 करोड़ जो वो हिमाचल प्रदेश की है। और तीसरा रहता है पब्लिक अकाउंट। पब्लिक अकाउंट का मतलब ये है कि जो सरकार ने पब्लिक से पैसा लिया जो उसको रिफंड करना है, तो ये सरकार इसको रखती है पब्लिक अकाउंट पे और सरकार इससे कभी भी जो है वो इसमें से एडवांस ले सकती है, इसको लेजिस्लेचर से पास कराने की ज़रूरत नहीं होती है। ओके, budget मैंने बता दिया था कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी इसको बोलते हैं और ये के ये होता है estimated revenue and expense for the next financial year. Means इस साल हम budget बना रहे हैं मार्च मंथ में, तो वो वो जो खर्च खर्च करना हमने या जो रिसीट आनी वो आएगी नेक्स्ट ईयर के लिए। तो इसे मैंने बताया था कि ये फ्रेंच वर्ड है और इसका मतलब होता था लेदर ब्रीफकेस। देखिए फाइनेंशियल जो है, फाइनेंशियल ईयर जो चलता है ये चलता है पहली अप्रैल से शुरू होता है और इकतीस मार्च को जो अब क्लोज हो जाता है। ये हर साल चेंज हो जाता है। जैसे अभी दो हज़ार बाईस तेईस है, अगले साल ये यही फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस हो जाएगा, चौबीस पच्चीस, पच्चीस छब्बीस, इस तरह। तो अब ये मैं फाइनेंशियल ईयर क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये आपको आके समझने के लिए ज़रूरी रहेगा कि फाइनेंशियल ईयर कब होता है। नेक्स्ट, जब भी budget प्रिपेयर होता है, देखिए इसमें तीन कंसेप्ट रहते हैं, तीन सालों की कैलकुलेशन करी जाती है जब भी हम budget प्रिपेयर करते हैं। एक होता है प्रीवियस ईयर, प्रीवियस ईयर का मीन्स जो पिछला फाइनेंशियल ईयर है। दूसरा करंट फाइनेंशियल ईयर मीन्स जो अभी चला हुआ है। और नेक्स्ट एक होता है जो budget जनरली बनता है नेक्स्ट ईयर के लिए, तो एक होता है नेक्स्ट ईयर। तो देखिए आज की डेट में, क्योंकि आज जो, जो चला है हमारा करंट ईयर वो है दो हज़ार बाईस तेईस, तो इसका जो प्रीवियस हुआ वो हुआ दो हज़ार इक्कीस बाईस और जो इसका नेक्स्ट ईयर हुआ वो हुआ दो हज़ार तेईस चौबीस। मीन्स अगर हमने अभी जो मार्च आएगा हमारा तो उसमें जो budget बनाएंगे वो लेंगे हम दो हज़ार तेईस चौबीस का, बट उसमें जो फिगर आएंगे वो बाईस तेईस के भी आएंगे और इक्कीस बाईस के भी आएंगे। ये मैं आपको बता दूंगा कि इक्कीस बाईस के क्यों आते हैं। देखिए जब भी कोई budget बनाना होता है तो वो देखते हैं एक तो इस साल का खर्चा कितना हुआ, क्योंकि और एक देखते हैं जो पिछले साल का खर्चा किया और उसी की एस्टिमेशन के हिसाब से जो नेक्स्ट ईयर का जो खर्चा है उसको अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे budget में बनाया जाता है। ये सिर्फ खर्चे की बात नहीं है, जो रेवेन्यू है अल्टीमेटली एक ट्रेंड है, जो जितना इस साल में आया होगा इसमें कितना आया और अप्रॉक्सीमेटली जितना कर आया होगा उतना ही नेक्स्ट ईयर में आने के स्कोप रहते हैं। अगर कोई ज़्यादा बढ़ रहा है तो उसमें भी रीज़न कोट करने पड़ेंगे, या कम आ रहा है तो भी उसमें भी रीज़न बताने पड़ेंगे कि कम क्यों है, क्यों होगा, या जो बढ़ेगा तो क्यों बढ़ेगा। देखिए budget को जनरली जब केवल ये Departmental exam या जो HPFS के एग्ज़ाम आप देते हैं तो वहाँ पे केवल क्वेश्चन आता है कि budget is a three year phenomena, explain. तो इसमें तीन साल क्यों? मैंने बोला कि अगर हम चाहे नो डाउट हम तेईस चौबीस का budget बना रहे हैं मार्च 2023 में, तेईस चौबीस फाइनेंशियल ईयर का, बट वहाँ जो फिगर रिफ्लेक्ट होंगे वो होंगे दो हज़ार बाईस तेईस के भी, करंट ईयर के भी, और जो उससे भी पिछला ईयर था इक्कीस बाईस के भी, वो भी जो है वो फिगर वहाँ पे दिखेंगे। ये क्यों होते हैं? मैंने बता दिया कि ये एक ट्रेंड बताता है कि लास्ट दो सालों में क्या रहा और इस साल जो है नेक्स्ट अगले साल में कितना अप्रॉक्सीमेटली जो रेवेन्यू आएगा या जो एक्सपेंडिचर होगा। इसको समझने के लिए देखिए मैं आपको यहाँ एक एग्जांपल लेता हूँ। मान लो हमने budget बनाना है, क्योंकि ये चला करंट ईयर बाईस तेईस, तो तेईस चौबीस मीन्स फरवरी महीने, मार्च महीने में जो वो तेईस चौबीस का budget तैयार हो जाएगा। तो उसको तैयार करने का जो प्रोसेस है, ऐसा नहीं कि उस फरवरी महीने में चलेगा या मार्च मंथ में चलेगा। इसका प्रोसेस जैसे ही आपको देखिए हमारा एक जैसे अभी मान लो budget पास हो गया तो उसके जुलाई महीने तक जो है जैसे ही budget तैयार हो गया, मान लो मैं यहाँ एग्जांपल ले रहा हूँ कि हमने तेईस चौबीस का budget बनाना है, तो जुलाई 2022 में ही ये प्रोसेस शुरू हो जाएगा। उसमें क्या होता है, जुलाई में जो एचओडी है वो आपके, अगर आप डीडीओ हैं तो आपसे एक डिटेल लेना शुरू कर देते हैं कि आप बताओ कि चार महीने में, चार महीने का मतलब ये कि अप्रैल मई जून जुलाई, तो ये आपसे पूछेंगे कि चार महीने का एक्चुअल खर्चा कितना है, और साथ में पूछेंगे जो अगले साल, अगले जो आठ मंथ है, क्योंकि पूरे एक साल के लिए ट्वेल्व मंथ हुए, तो चार मंथ का एक्चुअल का खर्चा पूछेंगे जुलाई तक, और जो अगला अगस्त सितंबर अक्टूबर से लेकर मार्च तक उसमें प्रोस्पेक्टिव जो जो खर्चा है उसके बारे में पूछेंगे, ये जो प्रोस्पेक्टिव इनकम है उसका भी डिटेल वो आपसे एचओडी लेंगे, एचओडी से आगे एडी लेंगे, और एडी से जो है वो आगे फाइनेंस department की ये इस तरह कैलकुलेशन करते रहते हैं। ये प्रोस्पेक्टिव खर्चा क्यों लेते हैं? ताकि ये देखने के लिए कि कितना कर खर्चा जो है वो सरकार को जो है वो कैसे कैसे, क्या लोन लेके करेंगे या फिर रेवेन्यू लेके लेके करेंगे, क्योंकि ये सारा जो है वो एक मैनेजमेंट फाइनेंस department को देखनी पड़ती है। और ये था जुलाई महीना। फिर जैसे नवंबर महीने में फिर एक वो आपसे रिपोर्ट लेंगे अगर आप डीडीओ हैं, तो उसमें ये पूछा जाएगा कि आठ मंथ का जो एक्चुअल खर्चा, क्योंकि आठ महीने उस टाइम तक हो जाते हैं नवंबर तक, और जो अगले चार मंथ हैं उसका भी प्रोस्पेक्टिव जो रेवेन्यू है या जो चार महीने का जो जो आपके एक्सपेंस हैं उसके बारे में भी आपसे एक रिपोर्ट ली जाएगी। ये क्यों ले रहे हैं इसमें, क्योंकि हो सकता है कि वेरिएशन हो, जो आपने मान लो budget मांगा था वो सबसे नहीं है, आपको एडिशनलिटी चाहिए या रीअप्रोप्रिएशन चाहिए, या मान लो कि कई बार ऐसा भी होता है कि आपने पैसा ले लिया तो वो खर्च ही नहीं हो सकता आपका, तो उसमें आपको सरेंडर भी करना पड़ता है। तो ये सब एक, एक किस्म से एक इस जो budget को प्रॉपरली मैनेज करने के लिए ये जो सरकार एडिशनलिटी देने के लिए, रीअप्रोप्रिएशन करने के लिए या सरेंडर करने के लिए जो फाइनेंस department जो अब वो एडी से, एडी मीन्स सेक्रेटरी से रिपोर्ट लेते हैं, हर जितने भी बत्ती जो डिमांड है उनके जो एडी हैं उनसे रिपोर्ट लेते हैं, और जो जितनी भी रिपोर्ट जो कंसोलिडेट करके फाइनेंस department जो इसको मॉनिटर करते रहते हैं। उसके बाद फरवरी महीने में क्या होगा कि उसमें इलेवन मंथ की रिपोर्ट ली जाएगी कि पूरे एक्चुअल खर्चा कि कितना खर्चा हो गया, और जो एक मंथ है अगला मार्च है उसका भी प्रोस्पेक्टिव खर्चा वो देखेंगे। ये मैंने बता दिया कि प्रोस्पेक्टिव क्यों देख रहे हैं, क्योंकि हो सकता है उनको लगे कि एडिशनलिटी देनी पड़ेगी, मीन्स एडिशनल budget देना पड़ेगा, रीअप्रोप्रिएशन करना पड़ेगा। रीअप्रोप्रिएशन होता है कि एक एस ओ ई से दूसरे में रीअप्रोप्रिएट करना, या फिर जो अगर कोई किसी के पास सरेंडर है तो वो पैसा ताकि डी डी ओ को बोल सकें कि वो सरेंडर करें। और ये देखिए अगर आप डी डी ओ हैं तो ये डी डी ओ की पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कोई भी पैसा इकतीस मार्च को सरेंडर नहीं होना चाहिए। अगर आपको लग रहा है कि नवंबर या दिसंबर महीने में कि कोई पैसा खर्च नहीं होने वाला है, या आपको लग रहा है कि कम पैसा खर्च होगा और आपको ज़्यादा budget एलोकेट हो गया है, तो ये आपकी एक ड्यूटी बनती है कि आप उस पैसे को जो है वो सरेंडर कर दीजिए। उसके बाद देखिए फरवरी महीने में तो मैंने बता दिया कि इलेवन मंथ का एक्चुअल दिया जाएगा, और in the month of March legislature में जो budget गवर्नर के द्वारा ले किया जाता है, ले का मतलब है कि उसको रखा जाता है, वहाँ पे प्रॉपरली जो लेजिस्लेटिव ऑनरेबल मेंबर है वहाँ पे प्रॉपरली डिस्कशन होती है। मैंने बोला कि उनके पास ये पावर रहती है लेजिस्लेटिव मेंबर के पास कि वो चाहें तो इसको एडिशनल मतलब बढ़ा दें, कम कर दें, या जितना है उतना कर दें, या किसी स्कीम को जो न्यू स्कीम इन्होंने प्रपोज करी है उसको एक्सेप्ट करें या रिजेक्ट करें, ये सारे के सारा जो है वो लेजिस्लेचर के पास पावर होती है। उसमें मैंने ये भी बताया था कुछ कुछ एक्सपेंस होते हैं चार्ज, चार्ज मीन जिनके ऊपर वोट करने की ज़रूरत नहीं होती है वो जैसे आ, मैंने बताया था कि सी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उनकी आ, जो एक्सपेंस हैं, या जो आ, हमारे ये कुछ इस तरह जो है इंटरेस्ट रिपेमेंट करना है, तो इस तरह के जो खर्चे हैं वो होते हैं हमारे चार्ज में। और जो वोटेड मीन्स ऐसे खर्चे जिनके ऊपर लेजिस्लेचर में डिस्कशन होती है और बाद में वोटिंग करके उनको पास किए जाते हैं। तो ये था सारा budget का प्रोसेस। अब इसको आप समझ गए कि लेजिस्लेचर में गवर्नर पास करते हैं। और एक बात आपके अभी भी मन में होगी कि ग्यारह महीने का जो एक्चुअल एक्सपेंस है वो तो चलो डिस्कस हो गया लेजिस्लेचर में, बट जो एक महीने का जो मार्च महीना है उसको कब करेंगे, उसको जो नेक्स्ट लेजिस्लेचर की मीटिंग होगी उसमें इसको डिस्कस किया जाता है। तो ये था देखिए छोटा सा budget, और मैंने बोला थ्री ईयर फिनोमिना मींस तीन सालों का budget. जब भी आपको, अगर आपने budget बुक देखी होगी तो बत्तीस हमारे पास डिमांड ऑफ ग्रांट है, उसमें अगर आपने देखा होगा तो तीन साल के फिगर जो है रिफ्लेक्ट होते हैं। ये मैंने एक स्क्रीनशॉट लिया है, देखिए ये यहाँ पे इन्होंने फिगर दे रखे हैं, तो ये प्लान और नॉन प्लान अब ख़त्म हो गया है। ये देखिए budget एस्टिमेट मीन्स, क्योंकि ये, ये budget लिया है मैंने बाईस तेईस का, तो इसमें 2020-21 के भी इन्होंने एस्टिमेट बताए थे कि कितना खर्चा था, और ये देखिए 21-22 के भी ये एक्चुअल खर्चे हैं, और ये जो है ये, ये खर्चे हैं 22-23 के, ये खर्चे बताए जाते हैं जो आपको budget एलोकेट होगा, ये उसकी आपको एप्रीबिएशन होगी। ये आ, सेम चाहे आपका एक्सपेंडिचर है उसके लिए भी और जो रेवेन्यू है उसके लिए भी तीन सालों की जो कैलकुलेशन की जाती है। तो ये था आपका थ्री ईयर फिनोमिना, ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। अब नेक्स्ट मैं इसमें डिस्कशन करना चाहूँगा कि रिकन्सिलेशन कैसे की जाती है। देखिए जितना भी कंसोलिडेटेड फंड है उसी के ही, उसी के लिए ही budget पास होता है, तो उसको सरकार कैसे मॉनिटर करेगी, लेजिस्लेचर कैसे मॉनिटर करेगा कि जो उन्होंने budget दिया था प्रॉपरली यूटिलाइज हो गया कि नहीं। इस पे भी कई बार क्वेश्चन आता है कि how the accounts are reconcile in the legislature. तो देखिए होता क्या है, जैसे ही एप्रोप्रिएशन मीन्स लेजिस्लेचर में बिल पास हुआ, बिल पास होने के बाद एक एप्रोप्रिएशन बिल बनता है। जैसे ही एप्रोप्रिएशन बिल पे मीन्स ये जब गवर्नर की स्टैंप लग जाती है तो मीन्स ये बिल बन जाता है, और बिल बनने के बाद ये पैसा एक किस्म से budget का जो है रिफ्लेक्ट हो जाता है फाइनेंस department के एंड पे। और फाइनेंस department क्या करता है, यहाँ से जितने भी बत्तीस डिमांड ऑफ ग्रांट हैं, मीन्स जितने भी डिपार्टमेंट है बत्तीस, उनको जो वो एक किस्म से सैंक्शन यहाँ से दे देते हैं budget की। ये एडी का मतलब होता है सेक्रेटरी, मीन्स एफडी ने पैसा ट्रांसफ़र कर दिया, ट्रांसफ़र किया, एलोकेशन सैंक्शन कर दी एडी को। आगे एडी जो है वो पैसा सैंक्शन कर देते हैं एचओडी को, मीन डायरेक्टर को, और डायरेक्टर जो है इस पैसे को ट्रांसफ़र, ट्रांसफ़र तो नहीं बोलेंगे, सैंक्शन चली जाती है डीडीओ लेवल पे। अल्टीमेटली जितना भी पैसा है, चाहे वो कलेक्ट होगा या जो एक्सपेंस होगा, वो सारे एक सारा होता है डीडीओ के लेवल पे। अब डीडीओ क्या करते हैं, मान लो मैं अभी बात कर रहा हूँ खर्चे को कैसे मॉनिटर किया जाता है। डीडीओ के पास सैंक्शन पहुंच गई budget की, जैसे ही उनके पास कोई चार्ज आएगा, मींस कोई खर्चा आएगा, तो उस खर्चे से रिलेटेड बिल होगा, और बिल को वो क्या करते हैं कि ट्रिप्लिकेट कॉपी में, तीन कॉपियों में आ, उसका बिल बनाते हैं, और इसे बोलते हैं ट्रेजरी बिल और टीआर बिल। तो इसमें क्या होगा कि ये बिल जो है ये आ, इसकी एक कॉपी, पहले तीनों कॉपियाँ जैसे डीडीओ क्या करेंगे, तीन कॉपियाँ ले जाएंगे ट्रेजरी ऑफिसर के पास डिस्ट्रिक्ट ट्रेजरी में, या जो टीओ ऑफिस होते हैं वहाँ पे। टीओ क्या करता है, एक उसको पास उनको देख के प्रॉपरली एंट्री कर लेते हैं अपने पास। उन्होंने एस ओ ई वाइज और डिपार्टमेंट वाइज उन्होंने रजिस्टर मेंटेन किए होते हैं, उसमें एंट्री करके अपनी स्टैंप लगा देंगे, मीन्स बिल पास हो गया। अब ट्रेजरी पेमेंट नहीं करती है, पेमेंट के लिए वो अपनी कॉपी रखेंगे एक और दो कॉपी फिर डीडीओ को दे देंगे। अब डीडीओ क्या करेंगे, उन दो कॉपियों को जो पास हो गए बिल उनको ले जाते हैं उसके साथ जो ट्रेजरी के साथ अटैच्ड बैंक होते हैं, जैसे एसबीआई वगैरह या जो भी इसका ट्रेजरी का बैंक होगा, वहाँ पे जब ट्रेजरी का जो बिल जाता है बैंक में, तो बैंक क्या करते हैं, एक कॉपी अपने पास रख लेते हैं और एक की जो पेमेंट जो है वो कंसर्न डीडीओ या जो अकाउंट जिसका बिल है उसके खाते में कर देते हैं। और बैंक क्या करता है, एक कॉपी अपने पास रख लेता है और एक कॉपी चली जाती है अल्टीमेटली डीडीओ के पास। अब क्या हुआ, ये तीन जो कॉपियाँ बनाई थी, अब एक कॉपी रहेगी डीडीओ के पास, एक कॉपी रहेगी ट्रेजरी ऑफिसर के पास और एक कॉपी रहेगी बैंक के बैंक के पास। अब शाम को क्या करते हैं, ट्रेजरी ऑफिसर भी आ, हर डिपार्टमेंट वाइज जितने उनके पास बिल आए हैं उनकी एंट्री अपने कहीं रजिस्टर में करते हैं। बैंक भी एक रिपोर्ट बनाते रहते हैं डिपार्टमेंट वाइज और एसओई वाइज, और इसी तरह डीडीओ भी एक रिपोर्ट बनाते हैं एसओई वाइज और जो उनका जो भी हेड ऑफ अकाउंट है उस वाइज। और ये अब लास्टली क्या करते हैं, at the end of the month DDO सारी अपने पूरे मंथ का जो रेवेन्यू आया, मींस पैसा आया और, और या जो उन्होंने खर्च किया, वो सारी की सारी कंसोलिडेटेड रिपोर्ट जो S O E wise means last जो ऑब्जेक्ट हेड है उसके हिसाब से अपने डायरेक्टर को दे देंगे। और ट्रेजरी वाले क्या करेंगे, वो भी पूरे मंथ की डिपार्टमेंट वाइज और लास्ट एस ओ ई वाइज जो है वो डिटेल बना के वो एजी को दे देंगे। और जो बैंक वाले हैं, बैंक वाले भी अपने हेड ऑफ ऑफिस देके पूरे एस ओ ई वाइज और डिपार्टमेंट वाइज रिपोर्ट बना के अपने हेड ऑफिस दे देंगे। और हेड ऑफिस जो है पूरे साल पूरे मंथ की रिपोर्ट जो है वो अल्टीमेटली कंसोलिडेट करते रहते हैं। और अल्टीमेटली जैसे देखिए HOD mean director level पे भी देखो रिपोर्टें बन रही हैं सेम खर्चे की, सेम जो पैसा खर्च किया, जो सेम पैसा आया, ट्रेजरी लेवल पे भी रिपोर्टें बन रही हैं और जो बैंक लेवल पे भी सारा खर्चा जो है वो रिसिप्ट जितना आया और जितना उन्होंने पेमेंट करी वो सारे की सारी डिटेल बन रही है। तो देखिए एक पैसा अल्टीमेटली डीडीओ ने खर्च किया, उसके लिए जो अकाउंट मेंटेन कर रहे हैं एचओडी भी कर रहे हैं, उनके पास भी डाटा है कंसोलिडेटेड, ट्रेजरी वालों के पास भी है और बैंक वालों के पास भी है। और अल्टीमेटली ये सारे की सारी डिटेल किसके पास जाती है, एजी के पास। तो देखिए एजी के पास एक ही खर्चे के लिए तीन जगह से डाटा आएगा, एचओडी लेवल पे, ट्रेजरी लेवल पे और बैंक लेवल पे। तो मुझे लगता है फिर इस हिसाब से जो वो एक किसी भी जो खर्चा है या जो रेवेन्यू है उसकी रिकन्सिलेशन इस ढंग से हो जाती है। तो ये थोड़ा सा आपको लग रहा है टफ टफ एक बार वीडियो फिर रिवाइंड करके देखिए, तो मुझे लगता है कि बहुत सिंपल है। तो इसी तरह देखिए सरकार जो है वो फिर एजी क्या करती है, इस खर्चे को अल्टीमेटली लेजिस्लेचर में डिस्कस करते हैं और वहाँ पे अगर कोई खामियां पाई जाती हैं किसी लेवल पे तो वो ऑडिट पैरे बनते हैं या सीएजी पैरे बनते हैं और जो अल्टीमेटली जो इस साल का खर्चा जो था, budget था, वो नेक्स्ट ईयर जो है वो अल्टीमेटली लेजिस्लेचर में पास हो जाता है। तो ये थी रिकन्सिलेशन। रिकन्सिलेशन मैंने बता दिया, डीडीओ लेवल पे भी होती है, ट्रेजरी लेवल पे भी होती है और बैंक लेवल पे भी। और अल्टीमेटली इसको रिकनसाइल कहाँ होता है, ये सारे के सारा जितना भी पैसा आ रहा है या जा रहा है गवर्नमेंट का, वो होता है एजी लेवल पे। तो इस इसी तरह की वीडियो में और मुझे लगता है कि budget पे आप काफ़ी कंसेप्ट आपके क्लियर हो गए इसी तरह की मैं वीडियो बनाते रहता हूँ। अगर आप चैनल पे नए नए जुड़े हैं तो मेरे चैनल का नाम है HPnotifications by sankhyan। HPnotifications by sankhyan मेरे चैनल का नाम है। इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सब्सक्राइब करने का मतलब ये है कि आपको जो भी मैं वीडियो डालता रहूँगा वो आपको मिलती रहेंगी। और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करिए ताकि आपके दोस्तों का भी नॉलेज बढ़ सके। इसी तरह की मैं वीडियो अपडेट करता रहूँगा। Keep watching HPnotifications by sankhyan। अगर आपकी अभी भी budget से रिलेटेड कोई क्वेरी है या आपको पर्टिकुलर पॉइंट पे कोई डिस्कशन चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और मैं चाहता हूँ कि कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें कि सो that कि आपकी ये छोटी छोटी जो लाइक और शेयर हैं या और जो कमेंट्स हैं ये मेरे लिए एक मोटिवेशन रहती है नेक्स्ट वीडियो डालने के लिए। तो इसी तरह की वीडियो मैं और डालता रहूँगा। Keep watching HPnotifications by sankhyan। जय हिंद, जय हिमाचल।